Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी english एडुकेटर, और आज हम कंप्लीट करने वाले हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि हम कंटिन्यू करेंगे हमारी 12th क्लास की जो विस्तास बुक है उसका chapter number 7, Evans tries an O level. Okay, तो हमने हमारा पार्ट 1 एंड पार्ट 2 कवर अप कर लिया। अगर आपने पार्ट वन एंड टू, वन एंड टू नहीं देखा तो जल्दी से जाइए और ये दोनों पार्ट्स कवर करिए, एंड then हम आज कंटिन्यू करेंगे पार्ट नंबर 3। तो जब हमने पार्ट 2 एंड किया था तो हमने यहाँ पर एंड किया था कि जो गवर्नर है वो बहुत शॉक्ड थे स्टीफेंस की बात सुन के, क्योंकि स्टीफेंस उनसे कहता है कि मैं इसीलिए, अ, इवांस को बाहर, अ, सी ऑफ करके आया मेन गेट पे जेल के, क्योंकि आप ही ने तो मुझे कॉल किया था और मुझे इंस्ट्रक्शंस दिए थे कि जाओ और इवांस को, अ, अ, कि मैकलेरी को जाओ मेन गेट पे उसको सी ऑफ करके आओ। और ये बात सुन के गवर्नर बहुत शॉक होते हैं, क्योंकि गवर्नर कहते हैं कि मैंने तो कोई कॉल किया ही नहीं था, हाउ इज़ दैट पॉसिबल। और वो बहुत शॉक्ड हो जाते हैं, बहुत गुस्सा हो जाते हैं। अब आगे हम कंटिन्यू करते हैं। He shook his head in growing despair and turned on the senior prison officer. Despair यानी कि होपलेसनेस। अब वो बिल्कुल उसकी उनकी पूरी उम्मीद ख़त्म हो गई है कि पता नहीं कैसे फेक कॉल आया स्टीफेंस के पास मेरे नाम से और बोला गया उसको कि भाई छोड़ के आओ उसको मेन गेट पे मैकलेरी को, लेकिन गवर्नर कहते हैं मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं। तो बहुत बेचारे होपलेस, उम्मीद नहीं दिख रही थी उन्हें कि इवांस मिलेगा भी कि नहीं। और उन्होंने सीनियर प्रिजन ऑफिसर को कॉल किया, बुला, बुलाया, और वो कौन है? Jackson. As for you, Jackson, how long have you been pretending you have got a brain, huh? Well, I'll tell you something, Jackson. Your skull is empty, absolutely empty. तो अब जो जैक्सन जो कि सीनियर प्रिजन ऑफिसर है, गवर्नर उस पर बहुत भड़कते हैं, बहुत गुस्सा होते हैं और कहते हैं कि जैक्सन, कितने टाइम से तुम्हें लगता है कि तुम्हारे खोपड़ी में दिमाग है? मुझे तो बिल्कुल भी नहीं लगता कि तुम्हारे खोपड़ी में कोई दिमाग है। इट्स एब्सोल्युटली एम्प्टी, बिल्कुल तुम्हारा दिमाग खाली है। यानी कि वो इसीलिए गुस्सा हो रहे थे कि जैक्सन ने पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली थी कि उसका पूरा रूम चेक करेंगे इवांस का, कि उसके पास कोई शार्प ऑब्जेक्ट या वेपन तो नहीं है, और पूरा उसने चेक भी किया जैक्सन ने, कुछ भी नहीं निकला। फिर कैसे उसने मैकलेरी को हिट किया और पूरा उसका ब्लड निकला। It was Jackson who had spent 2 hours in the Evans cell the previous evening, and it was Jackson who had confidently reported that there was nothing hidden away there, nothing at all. And yet Evans had somehow managed to conceal not only a false beard, a pair of spectacles, a, lo-, a dog collar, and the rest of his clerical paraphernalia, but all some sort of weapon with which he had given McLeary such a terrible blow across the head. Ugh. तो कंसील का मतलब क्या होता है? कंसील का मतलब होता है हाइड करना, कोई चीज़ छुपाना। तो वो बहुत गुस्सा होते हैं गवर्नर, और वो ऊ करके चिढ़ते हैं, गुस्सा होते हैं जैक्सन के ऊपर, और वो कहते हैं कि तुम ही तो थे जो एग्ज़ाम के एक दिन पहले 2 घंटे तक पूरा रूम चेक किया तुमने इवांस का और देखा कि वहाँ कुछ भी नहीं है, फिर कैसे उसके पास एक ऐसा वेपन आया जिसने, जिसकी मदद से उसने मैकलेरी को इतनी बुरी तरीके से हिट किया।
ऑल्सो उसके पास एक नकली दाढ़ी भी थी। क्यों? क्योंकि जो इवांस है वो नकली दाढ़ी लगा के ही तो बाहर गया मैकलेरी बन के। तो कहता है उसके पास नकली दाढ़ी भी थी, उसके पास एक स्पेक्टिकल्स भी आ गए, चश्मे भी आ गए, उसके पास डॉग कॉलर भी था। डॉग कॉलर क्या होता है? जैसे ऐसे लंबे लंबे कॉलर्स होते हैं, बिल्कुल राउंड नेक कॉलर होते हैं जो यूजुअली पार्सन्स या प्रीस्ट पहनते हैं, उन्हें हम डॉग कॉलर्स कहते हैं। तो कहते हैं उसके पास एक डॉग कॉलर भी निकला और बहुत सारा पैराफर्नेलिया निकला, यानी कि बहुत सारी थिंग्स एंड स्टफ निकला जिसकी मदद से उसने भेस बदला अपना और एस्केप करके गया। कहता है ये सब चीज़ें कैसे निकली जब तुमने दो घंटे तक उसका रूम चेक किया था पूरा। तो बहुत गुस्सा हो रहे थे जैक्सन पे। A prison van backed alongside, but the governor made no immediate move. He looked down again to the last line of the German, to the Headington roundabout where you go straight over and make your way to the New Gribben. अब एक प्रिजन वैन यानी पुलिस की वैन बिल्कुल पास में आके आके उनके पास आके खड़ी हो गई। उन्होंने ध्यान भी नहीं दिया कि कौन उसमें कि क्या। उन्होंने कंटिन्यू करा, करा वो पेपर पढ़ना जो चिपका हुआ था क्वेश्चन पेपर के लास्ट पेज पे। उसमें आखिरी लाइन लिखी थी कि जब आप हेडिंगटन राउंड अबाउट, जब हेडिंगटन नाम के चौराहे पे पहुंच जाओ उसके बाद सीधे जाना न्यूग्रबेन नाम के एरिया की तरफ। वो कहते हैं governor New Gribben, where on earth new something New Grave. तो वो कहते हैं कि न्यूग्रबेन ये कौन, न्यूग्रबेन ये कौन सी जगह है, मैंने तो पूरी धरती पे इस जगह का नाम कभी नहीं सुना। तो वो न्यूग्र न्यूग्रबेन के अ, अ, को की मदद से अलग अलग वर्ड्स और जगहों के नाम गेस कर रहे थे कि हो सकता है इससे कोई मिलती जुलती जगह हो, क्योंकि हो सकता है ये वर्ड उन्होंने एज अ कोड यूज़ किया हो जगह का नाम बताने के लिए इवेंट्स को। तो उन्होंने सोचा न्यूग्रेव कोई जगह हो सकती है, नेवर हर्ड ऑफ इट। तो वो सोचते हैं मैंने तो कभी सुना ही नहीं। There was a war grave somewhere near Reading, but no, it was probably a code word. तो फिर उन्होंने जब पढ़ना चालू किया तो एक और वर्ड लिखा हुआ था जहाँ पे लिखा था वॉर ग्रेव। तो कहते हैं नहीं, वॉर ग्रेव भी कोई जगह नहीं है, ये भी कोई कोड वर्ड ही होगा। और देन इट हिट हिम, और फिर सडनली एक हिट हिम यानी उनको एक आइडिया है कि यस एक जगह है न्यूबरी। उन्होंने गेस किया कि न्यूग्राबेन नहीं होगा, ये ये क्या होगा, न्यूबरी होगा। God yes, Newbury was pretty big sort of place, but तो उन्होंने सोचा कि न्यूबरी तो बहुत बड़ी जगह है इधर ऑक्सफोर्ड सिटी में, और यानी कि न्यूबरी ही वो जगह है जहाँ पे इवांस गया होगा। He rapped out his orders to the driver, Saint Aldate's police station and step on it. तो उन्होंने जल्दी से गवर्नर ने किसको ऑर्डर्स दिए, ड्राइवर को जो उनकी गाड़ी चला रहा था, कि सेंट एल्डेट्स पुलिस स्टेशन चलो एंड स्टेप ऑन इट, यानी कि ड्राइव फास्ट, जल्दी गाड़ी चलाओ और वहाँ चलो। Take Jackson and Stephens here and when you get there ask for Bell, chief inspector Bell, got that. तो उन्होंने ड्राइवर को बोला कि जल्दी जाओ सेंट एल्डेट्स पुलिस स्टेशन और वहाँ पे जल्दी से फास्ट ड्राइव करके जाओ और अपने साथ जैक्सन और स्टीफन को ले जाना, और जैसे ही आप वहाँ पहुँचो तो चीफ इंस्पेक्टर जिनका नाम मिस्टर बेल है उनसे बात करवाना मेरी। गॉट दैट? कहते समझ गए तुम मेरी बात।
He leaped the stairs to his office three at times, got Bell on the phone immediately and put the facts before him. तो इतनी देर में जल्दी से स्टीफन जैक्सन और ड्राइवर उस पुलिस स्टेशन पहुंचे और जो चीफ, चीफ है मिस्टर बेल, उनको बोला कि ये लोग कॉल कनेक्ट करके दिया और बोला गवर्नर से बात करो। और उतनी देर में गवर्नर तीन तीन सीढ़ियाँ एक साथ चढ़ के अपने ऑफिस तक जल्दी पहुँचे, मिस्टर बेल से फ़ोन पे बात करी और उनको पूरा मैटर बताया कि कैसे इवांस एस्केप करके चला गया है जेल से। We'll get him sir, said Bell, we get him with a bit of luck. तो मिस्टर बेल ने बोला कि हम उसको पकड़ लेंगे सर, आप चिंता मत करो, हमारा लक हमारे साथ है, हम उसको पकड़ लेंगे। The governor sat back and lit a cigarette. Ye gods, what a beautifully laid plan it had all been. What a clever fellow Evans was. Careless leaving that question paper behind, but then they all made their mistakes somewhere along the line. Well, almost all of them. तो अब क्या होता है, अब वहीं थक के हार के उम्मीद से टूटे हुए जो गवर्नर है वहीं बैठ जाते हैं अपनी चेयर पे और एक सिगरेट जलाते हैं और वो सोचते हैं कि इवांस ये कैसा इंसान है, तीन बार ये पहले भाग चुका और इतनी टाइट सिक्योरिटी के बाद भी चौथी बार भी इसके पास कितना क्लेवर प्लान था कि ये भाग गया, एस्केप कर गया जेल से। तो वो बोलता है बट एक गलती कर दी इवांस ने, उसने क्वेश्चन पेपर हमारे लिए वहीं छोड़ दिया, यानी कि वो वहीं भूल गया क्वेश्चन पेपर जिसमें पूरे कोड वर्ड्स चिपके हुए थे लास्ट पेज पे। तो कहता है इन्हीं कोड वर्ड्स की तो मदद से अब हम उसका पीछा कर रहे हैं, अगर ये क्वेश्चन पेपर नहीं होता तो हम उसको, उसको, उसका कभी पता नहीं लगा पाते कि वो कहाँ है। तो वो सोचते हैं हाँ चलो ठीक है, सबसे गलतियाँ होती है, इवान से भी ये गलती हो गई कि उसने ये क्वेश्चन पेपर छोड़ दिया। Well, almost all of them, and that's why very, very shortly Mr. Clever Clever Evans would be back inside the doing his once more. Doing his once more का मतलब है he will be back in the prison again. तो सोचते हैं गवर्नर कि चलो ठीक है, उससे गलती हो गई, वो क्वेश्चन पेपर भूल गया, कोई बात नहीं, लेकिन इसी क्वेश्चन पेपर की मदद से हम उस तक लोकेट कर जाएंगे, यानी कि उस तक पहुंच जाएंगे और वो फिर से इसी प्रिजन में प्रिजनर बन के, कैदी के बन के वापस जेल में लॉकअप में उसको बंद कर देंगे। The phone on his desk erupted in a strident burst and Superintendent Carter informed him that McLeary had spotted Evans driving off Elsfield Way. They got the number of the car all right and had given chase immediately, but had lost him at the Headington roundabout. He must have doubled back into the city. Erupted यानी कि रैंग, फोन बजना, स्ट्रिडेंट यानी कि हाश। अब जब तक वो सिगरेट पी रहे हैं, ये सब सोच रहे हैं, उसी वक्त बहुत तेज़ गवर्नर का फ़ोन बजता है। और ये किसका फ़ोन होता है? वो सुपरिटेंडेंट डिटेक्टिव जो कार्टर है उनका फ़ोन आया। वो फ़ोन पे बताते हैं गवर्नर को कि अभी-अभी, अ, जो, अ, मैकलेरी है उन्होंने हमें बताया कि एल्सफील्ड वे की तरफ गया है Evans, और हमने उसको वहाँ तक फॉलो भी किया, बहुत दूर तक गए। फिर उसके बाद वो वो हेडिंगटन नाम के राउंड अबाउट यानी चौराहे तक पहुँचा, हम भी वहाँ तक पहुँचे, लेकिन उसके बाद वो कहीं चला गया। उसके बाद हमने उसका ट्रैक, हम खो गए, मिसलीड हो गए, हमको अब वो नहीं मिल रहा है। तो कार्टर बता रहे कि हो सकता है उसने डबल्ड बैक किया, यानी कि वापस से gone back with the double speed into the city. यानी कि कार्टर कह रहे हैं, गेस कर रहे हैं कार्टर की हो सकता है हेडिंगटन राउंड अबाउट के बहुत बाद वो वापस से डबल स्पीड में सिटी की तरफ आ गया है पीछे मुड़ के। तो ऐसा कार्टर बता रहे हैं गवर्नर को। No said the governor quietly, no, he is on his way to Newbury. He explained his reasons for believing so and left it at that. It was a police job now, not this. तो गवर्नर कहते हैं नहीं, वो वापस डबल स्पीड में सिटी की तरफ नहीं गया है, वो गया है न्यूबरी की तरफ। और उन्होंने अपना रीज़न बताया कि क्यों वो ऐसा बोल रहे हैं कि इवांस न्यूबरी की तरफ गया है, क्योंकि he gave the reason that he has read this in the question paper. तो उन्होंने कार्टर को बताया कि मैंने अभी भी क्वेश्चन पेपर में पढ़ा है कि वो न्यूबरी की तरफ गया है, तो तुम उसी तरफ जाओ क्योंकि वो न्यूबरी गया है। और फिर वो बोलते हैं ये अब पुलिस का जॉब है, तुम तो डिटेक्टिव हो, ये तो पुलिस का जॉब है, पुलिस ढूंढेगी अब उसको। He was just another good for a giggle gullible governor, that was all. Good for a giggle मतलब फॉर अ लाफ, यानी हंसी मजाक करने के लिए ठीक। गलेबल यानी कि ओवर ट्रस्टफुल, जो हर किसी इंसान पे विश्वास कर लेता है। तो गवर्नर की क्वालिटी बता रहे कि गवर्नर थोड़ा गुड फॉर गिगल या गलेबल टाइप का इंसान है, यानी कि किसी पर भी बहुत इजीली ट्रस्ट करने लगता है और हंसी मजाक की चीज़ में तो सबसे आगे खड़ा रहेगा खी खी हू हू करने के लिए। ओके, तो वो ये बता रहे हैं कि उसने पेपर पे लिखा कि पेपर पे पढ़ा कि वो न्यूबरी गया है, तो बिलीव कर लिया कि भाई वो तो न्यूबरी गया है, और दूसरी चीज़ों को सोचने की कोशिश उसने नहीं करी। By the way Carter, I hope you manage to get McLeary to the hospital all right. फिर गवर्नर कार्टर से पूछते हैं बाकी तुम मैकलेरी को तो हॉस्पिटल तक आराम से ले गए थे ना, उसकी तबीयत खराब थी, चोट लगी हुई थी, तुम अच्छे से ले गए उसको hospital? Yes, he is in the Redcliffe now. Really groggy he was when he got to the examination offices and they rang for the ambulance from there. Groggy यानी कि काफ़ी वीक। तो कार्टर कहता है हाँ हाँ हम उसको रेडक्लिफ हॉस्पिटल तक ले गए, लेकिन उससे पहले हम एग्जामिनेशन स्टेट बोर्ड पे रुके और वहाँ पे हमने एम्बुलेंस बुलवाई और फिर उसमें बैठ के हम उस, उसको वो हम रेडक्लिफ हॉस्पिटल में ले गए। वहाँ से वो कह रहा है वो काफ़ी वीक फील कर रहा था। The governor rang the Redcliffe a few minutes later and asked for the accident department. तो गवर्नर ने इसको भी रिकन्फर्म किया कि मैकलेरी रेडक्लिफ हॉस्पिटल पहुंचा कि नहीं पहुंचा, तो उन्होंने रेडक्लिफ हॉस्पिटल कॉल किया ये जानने के लिए कि मैकलेरी ठीक है कि नहीं। McLeary you say? Yes, he is a parson. I don't think there is anyone.
तो हॉस्पिटल में जब फ़ोन उठाया किसी ने तो बोलते हैं क्या आप किसी मैकलेरी की बात कर रहे हैं? तो गवर्नर कहते हैं हाँ हाँ मैं मैकलेरी की बात कर रहा हूँ, अभी अभी उसका एक्सीडेंट हो गया है, कोई आपको ले, कोई उसको छोड़ गया यहाँ पे ट्रीटमेंट करने के लिए, वो एक पार्सन है यानी कि वो एक चर्चमैन है, आया है ना अभी आपके हॉस्पिटल में। तो हॉस्पिटल अथॉरिटीज़ कहते हैं I don't think there is anyone, यहाँ तो मैकलेरी नाम का कोई भी नहीं है। Yes there is, you find one of your ambulance picked him from up the Elsfield way about. तो गवर्नर कहते हैं नहीं, अभी अभी आप लोगों के यहाँ से एक एम्बुलेंस गई है एल्सफील्ड वे से, उसको एक एम्बुलेंस पिक करके रेडक्लिफ हॉस्पिटल तक लाई है अभी थोड़ी देर पहले। Oh that, yes, we sent an ambulance all right, but when we got there the fellow had gone. No one seemed to know where he was. Just vanished, not a sign. Vanished यानी कि डिसअपियर्ड, गायब हो जाना। तो हॉस्पिटल से अथॉरिटीज़ कहती कि हाँ हमारी एक एम्बुलेंस गई तो थी एल्सफील्ड वे पर एक पेशेंट को पिक करने, लेकिन जब हमने मैकलेरी के लिए ढूंढा कि वो कहाँ है तो वहाँ तो कोई भी नहीं था। ऐसा लगा कि वो तो आदमी गायब ही हो गया, वो तो कहीं था ही नहीं, कोई नहीं देखा हमको मैकलेरी नाम का। तो एम्बुलेंस खाली वापस आ गई hospital. But the governor was no longer listening and he is and the truth seemed to hit him with an almost physical impact somewhere in the back of his neck. जैसे ही गवर्नर ने ये बात सुनी कि मैकलेरी हॉस्पिटल में है ही नहीं, वो तो गायब हो गया बीच में, ऐसा लगा उनकी गर्दन पे किसी ने बहुत जोर से हिट किया है, ऐसा शॉक लग गया उनको। यानी गवर्नर यहाँ पे समझ गए कि जो मैकलेरी था खून में लथपथ ऐसी एक्टिंग कर रहा था, वो भी यानी कि इवांस के प्लान का हिस्सेदार था, यानी वो भी मिला हुआ है इवांस के एस्केप में और वो नकली मैकलेरी है। गवर्नर को ये बात यहाँ पे समझ में आ गई। A quarter of an hour later, they found the Reverend S. McLeary securely bound and gagged in the study in Broad Street. He'd been said, he said, in, since 8:15 a.m. when two men had called in. अब थोड़ी देर बाद, क्वार्टर ऑफ एन आवर यानी कि थोड़ी देर बाद ही, 15-20 मिनट बाद ही गवर्नर को पता लगता है कि उनको रिस्पेक्टेड एस मैकलेरी यानी कि जो असली मैकलेरी थे जिनको एक्चुअली प्रिजन में कंडक्ट कराने आना था एग्जाम इवांस का, वो तो अपने घर पर ही हैं। और वो कहते हैं कि मुझे दो आदमी आए सुबह सवा आठ बजे और मुझे बांध के मेरा मुंह बंद करके चले गए ताकि ना मैं कुछ बोल पाऊँ ना मेरी आवाज़ किसी तक पहुंच पाए। तो बाउंड यानी टाइड अप बांध के और गैग्ड यानी कि स्टॉप्ड, रोक लिया वहाँ पे। तो गवर्नर को ये पता चल जाता है कि भाई ये जो मैकलेरी आया था एग्जाम कंडक्ट कराने और जो गया है ये नकली मैकलेरी है और ये इवांस के प्लान में हिस्सेदार है। और जो असली मैकलेरी है जिसको एक्चुअली आना था जेल में एग्जाम कंडक्ट कराने, उसको तो दो आदमियों ने मार के उसका मुंह बंद करके उसको अपने घर पर ही चेयर से बांध के ऐसे रख दिया है उसको पकड़ के।
Inquiries in Newbury throughout the afternoon produced nothing, nothing at all. तो न्यूबरी में पुलिस ऑफिसर्स इधर उधर इंक्वायरी कर रहे थे, पूछताछ कर रहे थे इवांस के बारे में, लेकिन उनको कुछ भी हासिल नहीं हुआ। And by tea time everyone in the prison knew what had happened. It had not been Evans impersonating McLeary who had walked out. It had been Evans impersonating McLeary who had stayed in. तो अब ट्विस्ट आता है कहानी में। कहानी का ट्विस्ट ये है कि अब शाम तक पूरे प्रिजन, पूरे जेल में सबको पता चल गया कि क्या हुआ और क्या हुआ है ये भी सबको पता चल गया। सबको ये पता चल गया कि जो मैकलेरी आया था एग्जाम कंडक्ट कराने और जो यहाँ से गया वो नकली मैकलेरी था और इवांस के प्लान का हिस्सेदार था। और जो प्रिजन में बैठा हुआ था खून में, ब्लड में लथपथ, वो मैकलेरी नहीं था, वो खुद इवांस ही था, खुद इवांस ही था। यानी इवांस भागा नहीं है, ऐसा उन लोगों ने सिर्फ एक्ट किया, शो किया गवर्नर को गुमराह करने के लिए कि हम दोनों ने इंटरचेंज कर लिया, यानी हम दोनों ने कपड़े बदल लिए और जिसको आप छोड़ के आए वो इवांस है, जबकि जो अंदर बैठा हुआ था जेल में एक्चुअली वो मैकलेरी नहीं था, वो इवांस ही था। उसने सिर्फ ये दर्शाया कि हम लोगों ने इंटरचेंज किया और जिसको आप छोड़ के आए हो वो इवांस है। पुलिस वालों को ये दिखाने की कोशिश की कि जिसको आप छोड़ के आए हो वो इवांस है, लेकिन वो इवांस नहीं, वो तो वही मैकलेरी था, जैसा आया था वो वैसा ही गया। सिर्फ फर्क इतना था कि उन लोगों ने ऐसा दर्शाया। जो बैठा हुआ था अंदर वो इवांस ही था, सिर्फ मैकलेरी का भेस बदल के बैठा हुआ था। तो उसने ये शो कर दिया कि मैं मैकलेरी हूँ और मुझे हिट करके भग गया इवांस, लेकिन वो एक्चुअली इवांस ही था और उसने भेस पहना हुआ था, यानी कि दाढ़ी, कॉलर वॉलर सब मैकलेरी जैसा पहना हुआ था। तो वो इवांस ही था जो जेल में था और जिससे, जिसको सब सिंपथेटिक, सिंपथी और कंसर्न शो कर रहे थे कि अरे आपको लग गई, इसको हॉस्पिटल ले जाएं। तभी तो जब उसको हॉस्पिटल भेजा गया वो वहाँ से भाग गया इवांस। यस, सो ये था कहानी में twist. Impersonating means pretend to be another person, जब आप दूसरा इंसान बनने की एक्टिंग करते हो। तो जो इवांस था जेल के अंदर वो इम्पर्सनेट कर रहा था मैकलेरी को, यानी कि वो दिखा रहा था कि मैं मैकलेरी हूँ और असली इवांस भाग गया है, लेकिन असली इवांस तो जेल में ही था, वहीं था, कहीं नहीं गया था, सिर्फ मैकलेरी का भेस बदल के वहां पे बैठा हुआ था। Okay. The fish and chips were delicious, and after the gentle stroll round the centre of Chipping Norton, Evans decided to the return to the hotel and have an early night.
तो अब इवांस भाग गया, जो रियल इवांस था उसको मैकलेरी समझ के सबने हॉस्पिटल भेजा और जब तक एम्बुलेंस उसको लेने गई वो वहाँ मिला ही नहीं, वो वहीं से ही छू मंतर हो गया, नौ दो ग्यारह हो गया। तो अब वो कहीं पहुंचा है और वो कहाँ पहुंचा है, वो एक होटल में पहुंचा है। होटल में उसने क्या खाया, फिश खाई और चिप्स खाई उसने, जो कि बहुत डिलीशियस थी, बहुत टेस्टी थी। और उसके बाद थोड़ी बहुत उसने स्ट्रॉल करी आसपास, यानी कि वॉक करी चिपिंग नॉर्टन नाम की इस जगह पे। फिर इवांस ने सोचा कि थोड़ा बहुत वॉक कर लिया, टहल लिया, वापस मैं अपने होटल जाता हूँ, अपने रूम में जाता हूँ, क्योंकि आज मैं जल्दी सोऊंगा। A smart new hat concealed the wreckage of the closely cropped hair and he kept it on he as he walked up to the reception desk of the Golden Lion. Concealed यानी कि हिडन, कोई चीज़ छुपाना। रेकेज यानी कि रिमेन्स, बचा कुचा। तो उसने क्या पहनी हुई थी शुरुआत में ही? एक बॉबल हैट पहनी हुई थी जिसको उसने उतारने से मना कर दिया था जैक्सन को। तो उस हैट के अंदर उसने अपने पूरे बाल काट दिए थे और बहुत छोटे छोटे उसके बाल थे। उसने अपने बाल इसलिए काटे क्योंकि अगर वो बाल नहीं काटता तो सब पहचान जाते कि इवांस हैं। और जो मैकलेरी थे उसके बाल तो बिल्कुल चिपके हुए बहुत छोटे छोटे बाल थे जो फनी दिख रहे थे स्टीफेंस को, तो इसीलिए उसने अपने पूरे बाल काट लिए ताकि उसको भेस बदलने के बाद कोई पहचान ना पाए। तो उसने हैट के अंदर क्या छुपा के रखे थे, बिल्कुल अपने छोटे छोटे क्रॉप्ड हेयर, कटे हुए बाल रखे थे उसने अंदर। और वो वॉक करके कहाँ तक गया, रिसेप्शन डेस्क पे, उस होटल के रिसेप्शन डेस्क तक गया अपनी रूम की कीज लेने के लिए। और वो होटल का नाम क्या था, गोल्डन लायन। अब जब करेक्शन स्लिप आई थी एग्जाम में, उसमें वो लिखा था ना कि गोल्डन वर्ड नहीं है, गोल्डन लिनन वर्ड है, तो ये वो होटल का नाम है गोल्डन लायन, जिसमें उसको कोड बता रहे थे कि ये होटल का नाम है। ओके, सो गोल्डन लायन नाम का होटल में आया है वो। It would take a good while for his hair to regain its former glories, but what the hell did that matter? He was out again, wasn't he? तो ऑथर बोलते हैं कि कुछ टाइम लगेगा उसके बाल वापस ग्रो होने के लिए, क्योंकि उसको तो लंबे लंबे घुंघराले बाल थे। बट बोलते हैं क्या ही फर्क पड़ता है, आ जाएंगे बाल तो घर की खेती है। बट बेस्ट थिंग तो ये थी कि वो जेल से भाग निकला था, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट था इवांस के लिए। A bit of bad luck that when Jackson had pinched his scissors, for it had meant a long and tricky operation with his only razor blade that previous night. Ah, but he had his good luck too. Just think, if Jackson had made him take out his bobble hat off, phew. Pinched का मतलब क्या होता है? टेकन, आपसे कोई चीज़ ले ली गई। बॉबल का मतलब क्या होता है? Small ball attached to the hat. तो कैप में ऊपर जो ये राउंड शेप देख रहे हैं ना आप, इसको हम कहते हैं बॉबल। ओके, इसी को बॉबल हैट या कैप कहते हैं। तो बता रहे ऑथर कि जब जैक्सन आया था जेल में शुरुआत में, उसने क्या ले ली थी उससे, उसका रेजर ले लिया था, जिसकी मदद से, सॉरी, उसकी कटिंग सिजर्स ले ली थी, नेल कटर वगैरह सब ले लिया था। और सिर्फ क्या था उसके पास, खाली एक रेजर रह गया था जो आखिरी तक नहीं ले पाया था स्टीफेंस, बहुत लास्ट में लिया था स्टीफेंस ने। तो सोचो उसके पास कटिंग नहीं थी, उसने अपने बाल सिजर्स से नहीं कट किए, उसने बड़ी मुश्किल से एक रेजर की मदद से इतने बड़े बाल काटे, जो कि एक चैलेंजिंग टास्क था। और फिर बोलता है ऑथर कि सोचिए अगर जैक्सन सच में उसी वक्त उतरवा देता उससे अपनी बॉबल हैट उतारो तो क्या होता, पूरा सच वहीं सामने आ जाता, क्योंकि जैक्सन उससे पूछता कि हैट उतारने के बाद तुम्हारे बाल कहाँ गए, तुमने पूरे बाल क्यों काटे, पूछताछ करते तो पूरा प्लान उसका चौपट हो जाता। लेकिन क्योंकि बहुत स्वीट इनोसेंट भोला वाला बच्चा बन के इवांस ने जैक्सन को बोला सर प्लीज़ मुझे हैट पहनने दो ना, ये मेरा गुड लक है। तो सॉफ्ट कॉर्नर रखा जैक्सन ने कि चलो ठीक है पहन ले अपनी कैप, ठंड भी है। इस वजह से वो बच गया, नहीं तो वो वहीं पकड़ा जाता। That really had been a close call. Still old Jackson wasn't such a bad fellow. तो वो कहता है ये बिल्कुल इतने से क्लोज कॉल है ना, इतने से बच गया बिल्कुल इवांस, नहीं तो वहीं पकड़ा जाता जेल में जब बॉबल हैट जैक्सन उतरवाता उससे। One of the worst things, funny really, had been the beard. He had always been allergic to sticking plaster and even now his chin was irritating, sore and red. Allergic means sensitive. कोई चीज़ आपकी स्किन किसी चीज़ से सेंसिटिव होती है और बर्दाश्त नहीं कर पाती। सोर मतलब पेनफुल, दर्द होता है। तो ऑथर एक चीज़ बताते कि एक चीज़ और फनी थी, बियर्ड, जो नकली दाढ़ी इवांस ने लगाई हुई थी, मैकबेरी बनना था उसको तो मैकलेरी बन के दिख शो करना था, तो मैकलेरी की तो दाढ़ी थी, तो वो नकली दाढ़ी लगाने के लिए उसने प्लास्टर वगैरह लगाया, बहुत दाढ़ी लगाई, और उसकी स्किन क्या है, सेंसिटिव है बहुत, तो जिस वजह से वो जो स्टिकिंग यूज़ की थी उसकी दाढ़ी चिपकाने के लिए, बर्ड चिपकाने के लिए, वो बहुत स्टिकी फील कर रही है और जिस वजह से उसकी स्किन बहुत दर्द कर रही है और वो रेड रेड निशान हो गए। तो ये बहुत एक डिफिकल्ट चीज़ आई थी। The receptionist wasn't the same girl who booked him in, but the change was definitely for a better. As he collected his, he, his key, he gave her a best smile, told her he would be bothering with, he wouldn't be bothering with breakfast. तो जो रिसेप्शनिस्ट बैठी थी गोल्डन लायन के रिसेप्शन टेबल पे, वो अब अलग थी। जो पहले जो, जो रिसेप्शनिस्ट थी जिसने बुकिंग ली थी वो नहीं थी, ये दूसरी थी। तो बस नॉर्मली आया यहाँ पे इसके पास, रिसेप्शनिस्ट के पास, इवांस उसको बोलता है कि मुझे की दो अपने रूम की, तो उसने की ली और वो कहता है कि चलो लड़की दिखने में अच्छी है, सुंदर है, तो ये जो चेंज आया रिसेप्शनिस्ट में ये थोड़ा बेटर था। फिर उसने की लेने के बाद रिसेप्शनिस्ट को बोला कि he wouldn't be bothering about the breakfast, यानी नॉट कंसर्न अबाउट। तो उसने बोला मुझे सुबह उठ के कोई ब्रेकफास्ट मत देना, ना मुझे ब्रेकफास्ट के लिए कोई कॉल करना ना बुलाना, मुझे ब्रेकफास्ट नहीं खाना है। ऑर्डर द डेली एक्सप्रेस, और बोला कि मुझे डेली एक्सप्रेस नाम का न्यूज़पेपर सुबह सुबह अपने रूम में चाहिए। And asked for an early morning call at six forty five A M, और बोला कि मुझे एक सिक्स फोर्टी फाइव ए एम, पौने सात बजे जल्दी सुबह को एक वेकअप कॉल देना आप लोग मेरे रूम में।
Tomorrow was going to be another busy day. तो उसने बोला कल का दिन मेरे लिए बहुत बिजी है। तो ऐसा रिसेप्शन को बोल के वो आराम से सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते ऊपर अपने रूम की तरफ होटल में जाने लगा। He whistled softly to himself as he walked up the broad stairs. He sort of liked the idea of being dressed up as a minister, dog collar and everything. तो अब सीढ़ियाँ चढ़ रहा है, विसल करते हुए, सीटी मारते हुए वो आराम से होटल के अपने रूम में जा रहा है और सोच रहा है कि बड़ा मज़ा आया मिनिस्टर जैसे यानी पार्सन जैसे ड्रेसअप करने में। यानी कि उसने कैसे पहना था, ये ऐसी डॉग कॉलर पहनी हुई थी, ऐसे लिनन का कोट पहना था, तो कहता है ऐसे छोटे छोटे बाल काट लिए थे उसने। तो कहता है इस तरीके का ड्रेसअप करने में मज़ा आया बहुत, इवान सोचता है। Yes, it had been jolly good idea for McLeary to wear two black fronts, two collars, but that top collar, phew, he had kept on slipping off the back stud, and there he had been that one panicky moment when McLeary had only just got his hand up to the neck in time to stop the collar springing apart from Stephens. Ah, panicky का मतलब क्या होता है? फियर, अलार्म। तो अब यहाँ पे एक राज और खोलता है इवान सोचता है और ऑथर हमें बताते हैं कि जो मैकलेरी अंदर आया था वो दो कोट पहन के आया था, ठीक। जब वो अंदर बैठा तो क्या हुआ, एक पॉइंट ऐसा आया था कि मजिस्ट्रेट का कॉल आया था गवर्नर के पास, तो गवर्नर ध्यान नहीं दे रहे थे कि क्या चल रहा है सेल में, और स्टीफेंस भी हर दो दो मिनट के गैप में पिन पी पीप होल में से देख रहा था। तो उनको एक वो दो मिनट का गैप स्टीफेंस की तरफ से भी मिल गया जब स्टीफेंस उनको नहीं देख रहा था। ये वो टाइम था जब दोनों ने इंटरचेंज किया, ऐसा शो किया और एक दूसरे के कपड़े बदले। तो इवांस कहता है सबसे डिफिकल्ट चीज़ तो वो थी जब मैंने ब्लैंकेट में अंदर ही अंदर मिनिस्टर के यानी कि मैकलेरी के कपड़े पहने, वो बहुत डिफिकल्ट मोमेंट था। और कहता है कि बहुत पैनिकी, बहुत अलार्मिंग टाइम था कि स्टीफेंस ने समझो बस उस वक्त देख ही लिया था। इसी वजह से अगर आपको याद हो कि इंटरचेंज करने के बाद जब स्टीफेंस ने एक बार देखा तो वहाँ पर मैकलेरी बैठा हुआ था अपनी इंडेक्स फिंगर को अपने कॉलर में लगा के। क्यों? क्योंकि उसका कॉलर बिल्कुल फिसल ही रहा था, शोल्डर से बिल्कुल गिर ही रहा था, और गिर जाता तो उसको दिख जाता कि भाई ये तो कौन है, ये नकली कर रहे हैं, ये लोग यहाँ पे क्या एक्टिंग कर रहे हैं, कपड़े वपड़े बदल रहे हैं, कुछ फिशी हो रहा है, तो पकड़ा जाते दोनों। इसीलिए उसने क्या किया, उसने एक उंगली अपनी यहाँ पे ऐसी अपनी अड़ा के रखी थी ताकि वो कॉलर फिसले ना उसकी बॉडी से। They had got that little problem worked out all right though. A pen stuck in the mouth whenever the evil eye had appeared at the peephole. Evil eye यानी बुरी नज़र, वो किसको बोल रहे हैं? स्टीफेंस को। क्यों? क्योंकि बार बार वो देख रहा था तो उनके लिए तो वो बुरी नज़र वाला आदमी था। तो वो कह रहा है कि बड़ी मुश्किल से हमने वो कॉलर बचाया, नहीं तो हम तो फंस ही जाते, क्योंकि ईविल आई यानी कि स्टीफेंस उनको बार बार देख रहा था।
Easy, but all that fiddling about under the blanket with the black front and the stud at the back of the collar that had been far more difficult they had ever been bargained for. Fiddling means petty annoying thing, यानी एक चीज़ जो सबसे अनोइंग थी, सबसे डिफिकल्ट, परेशान करने वाली थी इवांस को, वो क्या थी कि बार बार कि उन, उन्होंने बोला था ना हमको ठंड लग रही है ब्लैंकेट पहन लेते हैं, इवांस ने बोला, तो उस ब्लैंकेट के अंदर ही उसने पूरे अपने कपड़े चेंज किए और मिनिस्टर के यानी मैकलेरी के कपड़े पहने, जैसे वो डॉग कॉलर ये वो सब ऐसे करके उसने पहना, ताकि जब बाद में सब देखें तो बोले अरे तो मैकलेरी को हिट करके गया है। तो उसने वो जो कपड़े पहनना था कंबल के अंदर डर डर के, वो सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट था। और वो कह रहे हमने ऐसा बार्गेन भी नहीं किया था, यानी हमने ऐसा प्लान भी नहीं किया था, हमने ऐसा सोचा भी नहीं था, we haven't thought of it कि इतना ज़्यादा डिफिकल्ट होगा वो ब्लैंकेट के अंदर कपड़े चेंज करना। Everything else had gone beautifully smoothly though, कहता है बस यही एक चीज़ डिफिकल्ट थी, बाकी सब तो बहुत स्मूथली, बहुत आराम से हमारा प्लान एग्जीक्यूट हुआ। In the car he had found everything they had promised him, soap and water, clothes, the map, yes the map of course. तो वो कहता है कि सब कुछ वैसा ही हुआ जैसा हमने प्लान किया था। कहता है कि जब मैं भाग गया, इवान सोचता है जब मैं एक्चुअली भाग गया वहाँ से, एम्बुलेंस लेने आई थी नहीं, तो दैट मीन्स इवांस वहाँ से भाग गया, तो वहाँ पे कार अवेलेबल करवाई गई थी उसको उसके फ्रेंड्स द्वारा, और उसमें वो सारी चीज़ें रखी हुई थी जो उसके काम आती। सोप एंड वाटर जिससे वो अपनी दाढ़ी निकाल के अपना फेस धोता, क्लोथ्स चेंज करने थे मैकलरी के हटा के उसको नॉर्मल क्लोथ्स पहनने थे, मैप, यस एक मैप भी उसको चाहिए था पूरी ऑक्सफोर्ड सिटी का। The Ordnance Survey map of Oxfordshire, he had got some good friends, some very clever friends, Christ, हाँ। तो उसको ऑक्सफोर्डशायर का ये मैप भी चाहिए था कि उसे कहाँ जाना है एस्केप करने के बाद लोकेशन ढूंढने के लिए। तो कहते हैं कि उस गाड़ी में सब सामान मेरे लिए रेडी रखा मेरे फ्रेंड्स ने, और ऑक्सफोर्डशायर का मैप भी रखा, यानी उस सिटी का मैप भी रखा जो मेरे काम आता। तो वो बहुत खुश था कि चलो मेरे फ्रेंड्स अच्छे। तो बेसिकली पुलिस ऑफिसर्स ये वो काफ़ी सारे लोग जेल के अंदर उसके फ्रेंड्स थे जिन्होंने उसकी एस्केप करने में हेल्प करी। पहला तो जर्मन टीचर एस्केप करने में हेल्प किया, वो भी इसके प्लान का हिस्सेदार था। मैकलेरी जो नकली आया वो भी इसके प्लान का हिस्सेदार था। अब आगे और पता करते हैं कौन-कौन फ्रेंड्स थे जिन्होंने इसकी एस्केप करने में हेल्प करी। He unlocked his bedroom door and closed it quietly behind him and then stood frozen to the spot like a man who has just seen caught a glimpse of the Gorgon. अब ग्लिम्स यानी कि क्विक लुक, एक किसी की झलक देख लेना। गॉर्गन क्या होता है? गॉर्गन एक मॉन्स्टर होती है। ये जो इमेज आप मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे देख रहे हो ये गॉर्गन है। गॉर्गन क्या होता है कि जिस ये तीन बहनों का मिक्सचर होता है, इनके बाल, बालों में पूरे स्नेक्स, पूरे सांप रहते हैं, इनकी पूरी बॉडी पे स्नेक्स लिपटे हुए रहते हैं, तो ये गॉर्गन है। ओके, तो जैसे ही इवान सोचते हुए मज़े मज़े में ऊपर अपने होटल के रूम तक गया, और उसने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो वो एकदम शॉक्ड हो गया, एकदम फ्रीज हो गया, समझो जैसे पत्थर बन गया। क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि अगर आपने गॉर्गन को देख लिया, जो भी गॉर्गन को देख लेता है वो पत्थर का बन जाता है। तो इवांस ने जब दरवाज़ा खोला तो जिसको उसने अंदर बैठा हुआ देखा अपने रूम में, उसको ऐसा लगा कि मैंने किसी गॉर्गन को देख लिया और मैं पत्थर का बन गया। वो शॉक हो गया, समझो वो फ्रीज हो गया बहुत ज़्यादा। Sitting on the narrow bed was the very last man on the world that Evans had expected or wanted to see. तो जैसे ही उसने देखा कि बेड पे जो इंसान बैठा है वो वो इंसान बैठा था कि इवांस ने कभी नहीं सोचा था कि वो उस इंसान को कभी मिलेगा। इस दुनिया में अगर वो इंसान वो आखिरी इंसान भी होता तो भी इवांस उस इंसान से नहीं मिलना चाहता। और गेस करिए भाई कि कौन थे वो इंसान। It's not worth trying saying anything, said the governor quietly as Evans' eyes darted desperately around the room. तो कौन बैठा था अंदर बेड पे? खुद गवर्नर बैठे हुए थे और उन्होंने कहा it's not worth trying anything, यानी इवांस अब और कोशिश करने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम पकड़ा गए हो। और इवांस वाज डार्टेड डेस्परेटली यानी कि मूव्ड क्विकली होपलेसली, तो वो इधर उधर अपनी आंखें पूरे कमरे में देख रहा था होपलेसली, यानी कि उम्मीद नहीं थी उसे कि अब मुझे मैं नहीं भाग सकता, मैं पकड़ा गया हूँ। I have got one man all around the place. Well, I've got men all around the place. Well, there was only two really, but Evans needed know that. तो गवर्नर कहते हैं कि मेरे आदमी पूरी तरह पूरी जगह कई सारे मेरे आदमियों ने, ऑफिसर्स ने तुम्हें घेर रखा है, जबकि कोई आदमी नहीं थे, सिर्फ दो ही थे, एक मिस्टर स्टीफेंस और एक मिस्टर जैक्सन। लेकिन इवांस को बताने की थोड़ी ज़रूरत थी, उसको तो डरा के रखना है कि मेरे पूरे आदमियों ने तुम्हें घेर लिया है, अब तुम यहाँ से और कहीं भाग नहीं सकते। He let the words sink in. Women too, didn't you think the blonde girl in reception was rather sweet? तो वो कहते हैं गवर्नर, और औरतें भी मेरे साथ मिली हुई है, तुम्हें नहीं लगता जो नीचे रिसेप्शन में गोल्डन बालों वाली नई लड़की बैठी है वो बहुत सुंदर है? तो यानी कि वो बताना चाहते हैं कि वो जो रिसेप्शन पे लड़की बैठी हुई है वो भी मेरे साथ मिली हुई है, यानी खुद गवर्नर के साथ मिली हुई है, तो तुम फंस गए हो। बेसिकली वो जो ब्लॉन्ड गर्ल बैठी हुई है ना रिसेप्शन में नीचे, वो गवर्नर के साथ नहीं मिली हुई है। गवर्नर ऐसे ही फाँक रहे हैं, ऐसे ही फेक कर रहे हैं इवांस के सामने, ताकि वो डर जाए, शौक हो जाए कि मैं हर जगह से मतलब घिर चुका हूँ, फंस चुका हूँ। Evans was visibly shaken. He sat down slowly only the chair in the only chair in the small room could offer and held his head between his hands. For several minutes there was utter silence. Shaken मतलब disturbed. अब इवांस ये सब देख के बहुत हिल गया, शौक हो लग गया उसको। वो बिल्कुल उस कमरे में एक ही चेयर पड़ी थी, वहां पर गिर गया और उसने अपने दोनों हाथ ऐसे कर लिए कि मैं फंस गया।
For several minutes there was utter silence, और बिल्कुल कुछ देर के लिए तो वहाँ शांति थी क्योंकि इवांस को शॉक लग गया था। Finally he spoke. It was that bloody correction slip, I suppose. Well, the governor failed to mask the deep satisfaction in his voice. There are few people who know a little German. To mask यानी कि टू हाइड, किसी चीज़ को छुपा देना। तो इवांस कहता है अब कि ये सिर्फ उस करेक्शन स्लिप की वजह से हुआ है जो मैं गलती से वहाँ पे भूल गया, वो क्वेश्चन पेपर सब उसी की वजह से हुआ है, और उस, उसमें ही आपने जो क्लूज, जो कोट्स पढ़े उसकी वजह से आपने मुझे ढूंढ लिया। अब गवर्नर की आवाज़ में बहुत सेटिस्फैक्शन है, वो बहुत खुश है कि मैंने उसको पकड़ लिया, और वो इसको छुपाना भी नहीं चाहते अपनी इस डीप सेटिस्फाइड वॉइस को। और वो कहते हैं हाँ बहुत सारे लोग हैं जिन्हें जर्मन आती है, यानी गवर्नर थोड़ा प्राउड फील कर रहे थे कि मुझे जर्मन आती है और मैंने वो जर्मन लैंग्वेज पढ़ के तुम्हें उन कोट्स को डिटेक्ट करके तुम्हें पकड़ लिया। Slowly, very slowly Evans relaxed. He was beaten and he knew it. अब धीरे धीरे इवांस थोड़ा रिलैक्स हुआ है, हो रहा है, क्योंकि वो समझ गया कि मैं अब पकड़ा गया हूँ और अब मुझे वापस जेल जाना ही है। He sat up at last and managed to smile ruefully. Ruefully यानी कि सैडली, और वो धीरे से स्माइल करता है ऐसे कि मतलब पकड़ा गया हूँ मैं यार। You know, it wasn't really a mistake. You see, we hadn't been able to fix up any hotel, but we could have worked out that some any other way. No, the really important thing was for the phone to ring just before the exam finished. तो इवांस बताता है कि हमसे सिर्फ एक ही गलती हो गई कि हमें हमारा होटल फिक्स्ड नहीं था, यानी एस्केप करके जेल से किस होटल में जाना है ये अभी तक हमारा प्लान नहीं था, फिक्स नहीं था। तो कहता है बस हमसे यही गलती हो गई क्योंकि होटल हमारा फिक्स नहीं था तो हमारा प्लान थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया था। हम कोई और अदर वे, यानी we could have worked some other way, यानी हम कोई और अच्छा तरीका भी निकाल सकते थे जिससे होटल की इंफॉर्मेशन मुझे सही मिलती। तो कहता है यहाँ हम थोड़ा सा चूक गए। और कहता है नहीं, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो वो था कि एग्ज़ाम ख़त्म होने के पहले थोड़े से ही पहले आपके पास एक फ़ोन बजा था to get everyone out of the way for a couple of minutes. So we had to know exactly when the exam started, didn't we? तो बेसिकली जेल से भागने के लिए उनको ये पता होना ज़रूरी था कि एग्ज़ाम ख़त्म कब होगा, तभी तो आगे की चीज़ें प्लान होंगी। लेकिन एग्ज़ाम तो लेट पे लेट हो रहा था क्योंकि वो लोग मैकलेरी की चेकिंग वेकिंग कर रहे थे कि जो एग्ज़ाम 9:15 पे स्टार्ट होना था वो 9:25 पे स्टार्ट हुआ। तो कहता है हम लोगों के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी था कि एग्ज़ाम कब स्टार्ट हुआ। तो कहता है जो आपके पास कॉल आया था ना, वो यही कंफर्मेशन कॉल था कि ये जानने के लिए कि आखिर एग्ज़ाम स्टार्ट कितने बजे हो रहा है, ताकि वो लोग गेस कर लें कि एग्ज़ाम एंड कितने बजे होगा। And like a fool I presented you with that little piece of information on a plate. तो गवर्नर कहते हैं और मैंने बेवकूफ़ों की तरह वो इंफॉर्मेशन, होटल की जो इन्फॉर्मेशन है, करेक्शन स्लिप के नाम पे जो इन्फॉर्मेशन आई थी, वो मैंने बेवकूफ़ की तरह तुम्हारे सामने एक प्लेट में सर्व कर ली कि हाँ हाँ करेक्शन है, ठीक है ठीक है, मैं जैक्सन को कॉल कनेक्ट कर लेता हूँ, आप बता देना उसको। Well, somebody did. You see, sir, the correction slip killed two little birds with a single stone, didn't it?
तो इवांस कहते हैं कि अगर आप नहीं करते तो कोई ना कोई और मुझ तक इन्फॉर्मेशन किसी की ना किसी ना किसी तरीके से मुझ तक पहुंचा लेता। कहता है ये जो करेक्शन स्लिप वाला कोड था जिसमें होटल का नाम था, कहता है इससे हमने हमने we killed we we killed two little birds with a single stone, यानी कि हमने एक पत्थर से दो बर्ड्स को मारा, यानी कि एक तीर से हमने दो निशाने मारे। पहला हमें ये पता चल गया कि एग्जाम स्टार्ट कितने बजे हो रहा है, और दूसरा हमें ये पता चल गया कि हमें कौन से होटल में पहुंचना है, वो गोल्डन गोल्डन इन वाला, गोल्डन लायन। तो कहता है हमें दो, हमने एक तीर से दो निशाने मारे, दो चीज़ें हमें पता चल गई करेक्शन स्लिप वाले कोड से। The name of the hotel for me and the exact time the exam started uh, for uh, the government governor nodded. It's a pretty common word. तो गवर्नर कहते हैं ये तो बहुत कॉमन वर्ड था जो होटल का नाम था। Good job, it is pretty common sir, और I'd never have known where to come, would I? तो कहते हैं हाँ बहुत कॉमन वर्ड था और कोड्स में से मैंने डिटेक्ट भी कर लिया कि गोल्डन लायन होटल मुझे जाना है। कहते हैं अगर आप मुझ तक ये करेक्शन स्लिप नहीं पहुंचाते ना तो मुझे पता ही नहीं चलता कि मैं एस्केप करके जाऊं कहाँ, मुझे किस जगह जाना है ये तो मुझे पता ही नहीं चलता, एस्केप तो मैं कर जाता। Nice name though, Zum Zum Golden and Lowen. How did you know which golden lion it was? There are hundreds of them. तो गवर्नर कहते हैं हाँ बढ़िया नाम है, जम जम गोल्डन एंड लोवन, यही कोड यूज़ किया था ना तुम लोगों ने। तो बहुत शौक होता है इवांस, वो कहते हैं सर आपको कैसे पता चला कि गोल्डन लायन होटल है, क्योंकि ऑक्सफोर्ड सिटी में तो हंड्रेड्स ऑफ गोल्डन लायन नाम के होटल है, आपको कैसे पता चला कि मैं इस पर्टिकुलर गोल्डन लायन होटल में हूँ? Same as you Evans, index number 313, center number 271, remember six figures, and if you take out an ordinance, uh, ordnance survey map for Oxfordshire, you find the six figure reference 313271 lions that bang the little map of Chipping Norton. तो गवर्नर कहते हैं जैसे तुम्हें पता चला कि तुम्हें इस पर्टिकुलर गोल्डन लायन में आना है, वैसे ही मुझे भी वो कोड पढ़ के पता चला कि मुझे इस पर्टिकुलर गोल्डन लायन होटल में आना है। तुमने वो पढ़ा था ना index number 313, centre number 271। कहता है याद है वो छह फिगर्स का नंबर? कहता है जब आप मैप लोगे तो उसमें ये सिक्स फिगर्स का रेफरेंस नंबर आता है 313/21271, और जब आप इस पर्टिकुलर कोड, इस पर्टिकुलर नंबर स्ट्रीट पे जब आप विजिट करते हो तो आप कहाँ पहुँचते हो? चिपिंग नॉर्टन नाम के एरिया के सेंटर लोकेशन पे पहुंचते हो। तो जय कहता है बस जैसे तुमने इन कोड्स को डिटेक्ट किया, इसमें से ए, वो वाला गोल्डन लायन होटल निकाला जहाँ तुम्हें पहुंचना है, वैसे भी मैं वैसे ही मैंने किया। Yeah you're right, हाँ we'd opened you'd run off to Newbury, we did. तो इवांस कहते हैं हाँ पर हमें तो लगा था कि आप न्यूबरी की तरफ जाएंगे, क्योंकि हमने करेक्शन कोड में जानबूझ के न्यूबरी डाला था ताकि अगर किसी को मिल भी जाए तो वो न्यूबरी की तरफ जाए, इधर चिपिंग नॉर्टन वाले होटल की तरफ ना आए। तो गवर्नर कहते हैं हाँ हम न्यूबरी भी गए थे। Well that's something I suppose. The question paper Evans, could you really understand all that German? I could hardly.
तो वो कहते हैं हाँ मुझे भी यही लगा कि आप तो न्यूबरी जाएंगे। फिर गवर्नर कहते हैं इवांस वो क्वेश्चन पेपर पूरा जर्मन में लिखा था, क्या तुम्हें रत्ती भर भी समझ में आया वो जर्मन लैंग्वेज? कहते हैं तुम्हें तो वैसे ही जर्मन आती नहीं थी, तुम्हें कैसे समझ आया ये सारे कोड्स वोड्स? ना, of course I couldn't, I knew रफली what it was all about, but just hoped it would throw a few spanners in the works, you know, sort of muddle everybody a bit. Spanners यानी कि डिफिकल्ट जर्मन लैंग्वेज के जो वर्ड्स होते हैं ना, डिफिकल्ट वर्ड्स, उन्हें हम स्पैनर्स कहते हैं। मडल यानी कंफ्यूज, सबको कंफ्यूज करने के लिए। तो इवांस कहते हैं नहीं नहीं, मुझे कोई जर्मन लैंग्वेज को कोई कोई वर्ड्स वर्ड्स उसमें समझ नहीं आते, हमने तो जानबूझ के वो डिफिकल्ट जर्मन लैंग्वेज के वर्ड्स उसमें यूज़ किए थे ताकि अगर कोई पढ़े तो वो मडल हो जाए, कंफ्यूज हो जाए और समझ ही नहीं आए कि ये कोई कोड है। The governor stood up. Tell me one thing before we go. How on earth did you get all that blood to pour over your head? तो गवर्नर खड़े होते हैं कि बस अब जेल जाने की तैयारी, लेकिन वो कहते हैं जाने से पहले एक एक जवाब मुझे बताओ, तुम उस सेल में जहां तुम थे वहां ब्लड कैसे ले आए? वहां खून का तो नामो निशान नहीं था, तुम ये ब्लड कैसे ले आए वहां पर? Ivan suddenly looked a little happier. Clever, sir, very clever that was. How to get a couple of pints of blood into a cell, huh? When there's none there to start off with, and when there and when the invigilator, shall we say, gets searched before he comes in. Pints यानी कि यूनिट ऑफ ब्लड। जब भी आप ब्लड को नापते हो या उसको मेजर करते हो तो उसकी यूनिट होती है पिंट्स। ओके, तो जैसे गवर्नर ने पूछा कि तुम ब्लड कैसे लाए, इवांस बहुत स्माइल करते कहते हैं हाँ ये तो बहुत क्लेवर, बहुत समझदारी की बात है कि आप एक सेल में ब्लड कैसे ले आए, और थोड़ा सा पिंट ऑफ ब्लड लाना कोई डिफिकल्ट चीज़ नहीं थी हम लोगों के लिए, वो कहता है। फिर when there when the invigilator, तो कहता है कि जब इन्विजिलेटर आता है तो क्या आप उसको अच्छे से चेक करते हो? हालांकि उन्होंने चेक किया था, कुछ चीज़ें उनको मिली भी थी, तो उन्होंने कहा कि चलो ठीक है रखे रहो, क्योंकि इन्विजिलेटर ने अपनी प्रॉब्लम्स बताई थी कि मेरे को तो हैमरॉइड्स है इसलिए मैंने ये ट्यूब वगैरह रखा है। तो कहता है आपने इन्विजिलेटर को अच्छे से चेक किया था जब वो अंदर आया था? Yes sir, you can well ask about that and I don't know if I ought to tell you, after all I might want to use that particular. तो <laughs> इवांस कहता है कि मैं आपको बता तो दूं कि मैं ब्लड कैसे लाया अंदर, लेकिन फिर नेक्स्ट टाइम अगर मुझे ये ट्रिक यूज़ करनी होगी ब्लड वाली तो मैं कैसे करूँगा? तो बेसिकली इवान कह रहा है नेक्स्ट टाइम मुझे भागना होगा तो मुझे ये ब्लड वाली ट्रिक यूज़ नहीं कर पाऊंगा अगर आपको बता दूंगा तो। Anything to do with a little rubber ring for piles perhaps? तो गवर्नर गेस करते हैं क्या वो जो रबर रिंग थी जो मैकलेरी अंदर लाया था ये बोल के कि मुझे पाइल्स की प्रॉब्लम है, क्या उससे रिलेटेड तो नहीं है कुछ? इवांस ग्रिंड फीबली, इवांस ऐसे स्माइल करते हैं ऐसे करके कि यस ये उसी का ही काम उसी का ही कमाल है। क्लेवर दो वाजंट इट? तो इवांस कहता है हाँ क्लेवर, कितनी इंटेलिजेंट, कितना इंटेलिजेंट हूँ मैं, देखो कि मैं उस ट्यूब में ब्लड भर के ले आया। Must have been a tricky job sticking a couple of pins. तो गवर्नर कहते हैं ये बहुत ट्रिकी, बहुत डिफिकल्ट होगा ना तुम लोगों के लिए कि इसके अंदर पूरा ब्लड तुम लोग चिपकाओ, स्टिक करके लाओ। ना, you have got it wrong sir, no problem about that. No. तो इवांस कहते हैं नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं हुई इसके अंदर ब्लड डालने की। तो गवर्नर कहते हैं नहीं कोई दिक्कत नहीं थी। ना, it's the clotting you see, that's a big trouble, we got the blood easy enough. Clotting means hard हो जाना। तो इवांस कहता है ब्लड ट्यूब में भरना हमारे लिए दिक्कत नहीं थी, लेकिन क्लॉटिंग जो थी वो दिक्कत थी कि जो ब्लड है वो बार बार क्लॉट हो जाता है, यानी कि हार्ड हो जा रहा था बार बार, तो वो चीज़ हमारे लिए दिक्कत थी। हमको तो बहता हुआ ब्लड शो करना था ना, लेकिन जो हम ब्लड इसके अंदर भर के लाए थे वो बार बार क्लॉट हो जा रहा था, यानी सूख के थोड़ा सा हार्ड हो जा रहा था, ये हमारे लिए दिक्कत थी। Pig's blood it was from the slaughter house in Kidlington. तो बताता है इवांस की जो ब्लड था इसके अंदर ये एक पिग, एक पिग जो एनिमल होता है उसका ब्लड था, और ये हम किडलिंगटन नाम की जो जगह है वहाँ के स्लॉटर हाउस से लेकर आए। स्लॉटर हाउस यानी वो जगह जहाँ पे पिग्स को कट किया जाता है और मारा जाता है। तो कहते हैं हम वहीं से इस पिग के ब्लड को लेकर आए थे। But to stop it clotting you have to mix your actual blood. Evans took a breath. तो इवांस बोलता है लेकिन ये जो क्लॉटिंग हो रही थी, जो ब्लड ही बार बार सूख रहा था, इसके लिए हमें अपना खुद का इंसान का जो असली ब्लड होता है वो थोड़ा सा मिक्स करना पड़ता है, तब जाके ये जो ब्लड हार्ड होना होगा ये रुकेगी ये चीज़। With one tenth of its own volume of 3.8% trisodium citrate. Didn't know that, did you sir? तो वो कहता है सर क्या आपको पता है कि 3.8% ट्रिसोडियम साइट्रेट यानी कि इतना ये केमिकल मिलाना पड़ता है, थोड़ा अपना ब्लड मिलाना पड़ता है पिग के ब्लड में, तब जाके वो क्लॉटिंग रुकती है। तो कहता है आपको पता थी ये सारी बातें? The governor shook his head in a token of reluctant admiration. We learn something new every day, they tell me. Come on, my lad. Reluctant मतलब अनविलिंग, ना चाहते हुए। एडमिरेशन यानी कि प्रेज, किसी की तारीफ करना। तो ये बातें सुन के गवर्नर ना चाहते हुए भी इवांस की तारीफ करना चाहते थे कि वाह क्या प्लान है, क्योंकि उन्हें ये सब चीज़ें नहीं पता थी, ये फैक्ट्स नहीं पता थे। तो वो कहते हैं कि आ, हम हर दिन कुछ नया सीखते हैं मेरे बच्चे, और आज भी मैंने तुमसे कुछ नया सीखा। फिर वो बोलते हैं are you ready my lad, छोटे बच्चे अब तैयार हो तुम जेल चलने के लिए वापस। Evans made no, no show of resistance and side by side the two men walked slowly down the stairs. Resistance यानी विथस्टैंड। तो इवांस ने कुछ भागने की, झड़प करने की कोशिश नहीं करी, उसे पता था कि मैं पकड़ा गया हूँ, और दोनों ऑफिसर्स जो थे उसको पकड़ के नीचे लेकर आए होटल के।
Tell me, Evans, how did you manage to plan all this business? You have you had no visitors. I've seen to that. You have had no letters. I've got a lot of friends though. Governor उससे पूछते हैं कि इवांस मुझे एक बात बताओ, तुमने ये प्लान, ये पूरा बिजनेस प्लान कैसे किया? क्यों? क्योंकि तुम्हारे पास कोई विजिटर्स नहीं होते थे, तुमसे कोई मिलना जुलना नहीं आ, आ, आता था, तुम्हारे पास कोई लेटर, कोई चिट्ठियाँ कोई नहीं आती थी। गवर्नर कहते हैं मैंने पर्सनली खुद चेक किया इन सब चीज़ों पे, फिर तुमने प्लान अकेले कैसे बनाया? तो इवांस कहता है देखिए मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं। What's that suppose to mean? तो गवर्नर कहते हैं इसका क्या मतलब है, कौन फ्रेंड्स है तुम्हारे? My German teacher for a start. You mean? But he was from the technical college. Was he? Evans was almost enjoying it all now. Ever checked up on him, sir? तो इवान कहता है याद है मेरा जर्मन टीचर जो मुझे जर्मन पढ़ाने आता था? गवर्नर शॉक हो जाते, कहते हैं वो वो तो टेक्निकल कॉलेज से आता था, वो तुम्हारा फ्रेंड कैसे हुआ? तो इवांस बहुत इंजॉय कर रहा है और वो कहता है आपने कभी चेक किया कि वो टेक्निकल कॉलेज से आता है? मतलब फेक जर्मन टीचर था जो कि इवांस का ही दोस्त था और उसके एस्केप प्लान में उसका पार्टनर था। तो गवर्नर बहुत शौक है सुन के। God almighty, that's far more going than I always will be sir. तो गवर्नर कहते हैं बाप रे, ओ गॉड, जितना मैंने सोचा नहीं था ये तो उससे कहीं ज़्यादा जा रहा है, कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं? तो गवर इवांस कहता है ऑलवेज will be sir, यानी सर ये तो ऐसा हमेशा ही रहेगा, यानी जब जब मैं एस्केप रहूँगा तब तक आप ऐसे शौक रहेंगे कि मेरे प्लान्स कितने क्लेवर प्लान्स हैं। Everything's ready asked the governor as they stood by the reception desk. Reception desk पे खड़े हुए गवर्नर ने ऑर्डर्स दिए, सब रेडी है, यानी रेडी हो इवांस को वापस जेल ले जाने के लिए। The van's out the front sir, said the pretty blonde receptionist. तो जो ब्लॉन्ड बालों में रिसेप्शनिस्ट थी, गोल्डन बालों में रिसेप्शनिस्ट थी, उसने बोला सर प्रिजन की जो वैन है बाहर रेडी है, सब रेडी है। यानी कि प्रिजन, यानी कि ये जो रिसेप्शनिस्ट है ये सिर्फ गवर्नर को शो कर रही है कि मैं आपके साथ मिली हुई हूँ, ये एक्चुअली अब भी इवांस के साथ ही है। Evans winked at her and she winked back at him. It almost made his day. तो उसने इवांस को विंक किया यानी आंख मारी, और इवांस ने भी रिटर्न में उस लड़की को विंक किया यानी आंख मारी। यानी इसका मतलब ये है कि दोनों मिले हुए हैं प्लान में, और गवर्नर को ऐसा लग रहा है कि वो जो रिसेप्शनिस्ट है वो उनके साथ है, बल्कि वो अब भी इवांस के प्लान में, यानी कि अब भी इवांस यहाँ से भागने की तैयारी में है, फिर से एस्केप कर रहा है Evans. A silent prison officer handcuffed the recaptured Evans and together the two men clambered awkwardly into the back seat of the prison van. Clambered यानी क्लाइंब करना, ऑकवर्डली यानी कि अजीब तरीके से, अनईजी मैनर में। तो बस एक साइलेंट प्रिजन ऑफिसर आया। अब यहाँ पे कोई जैक्सन नहीं है, कोई स्टीफेंस नहीं है, एक दूसरा प्रिजन ऑफिसर आया जो काफ़ी चुपचाप था। उसने चुपचाप आया, हैंडकफ यानी ऐसी हथकड़ियाँ पहनाई इवांस को और प्रिजन वैन की पीछे वाली सीट में उसको चुपचाप बिठा दिया।
See you soon, Evans. It was almost as if the governor was saying farewell to the old friend after a cocktail party. और बस क्या बोला गवर्नर ने उसको? See you soon Evans, Evans फिर मिलेंगे, यानी कि पहुंचो तुम जेल में, मैं भी आता हूँ, वहाँ तुम्हें फिर से मिलेंगे। लेकिन ये जो गुड बाय कर रहे थे, वो बाय बाय कर रहे थे गवर्नर इवांस को, ऐसा लग रहा था कि वो अपने एक पुराने फ्रेंड को कॉकटेल पार्टी के बाद बाय बाय कर रहे हैं कि हाँ चलो बाय बाय, क्योंकि वो एक्चुअली बाय बाय ही कर रहे थे। क्यों? क्योंकि गवर्नर को लगा कि ये जो प्रिजन वैन है ये उनकी वैन है, ऑफिसर भी उनकी जेल का ही ऑफिसर है और उसको वापस जेल ले जाया जा रहा है। लेकिन नहीं, ये प्रिजन ऑफिसर, ये वैन, ये सब कुछ फेक था। ये अब भी इवांस के प्लान का हिस्सा था और इवांस फिर से वहाँ से एस्केप कर गया, यानी कि फिर से पुलिस के हाथ, पुलिस को चकमा दे के वहाँ से भाग गया। Cheerio, sir. I, uh, was just wondering, I know your German's pretty good, sir, but do you know any more of these modern languages? Not very well. Why? Cheerio यानी कि चीयर्स। तो जाने से पहले इवांस गवर्नर को बोलता है चीयरो यानी चीयर्स सर, मैं सोच रहा था कि क्या आप, आ, कि I know German pretty good sir. तो वो बोलता है कि सर अब तो मुझे जर्मन अच्छे से आ गई है, मैंने इतनी अच्छी जर्मन पढ़ ली है, तो मैं सोच रहा था कि और भी कोई मॉडर्न लैंग्वेजेस आप लोग अपनी जेल में, अ, प्रिजनर्स को पढ़ाने में हेल्प करोगे या फिर कुछ कंडक्ट करवाओगे? नॉट वेरी वेल, वाई? तो वो गवर्नर कहते हैं नहीं अब तो बिल्कुल नहीं, पर तुम ऐसा क्यों पूछ रहे हो कि और modern languages? Ivan settled himself comfortably on the back seat and grinned happily. Nothing really, I just happened to notice that you've got some O-level Italian classes coming up next September. That's all. तो इवांस हंसते हुए कहते हैं नहीं नहीं, मैं तो सिर्फ ऐसे ही पूछ रहा था क्योंकि मुझे पता चला है कि अगले सितंबर में आप लोग O-level यानी बेसिक लेवल की इटालियन क्लासेस भी कंडक्ट करने वाले हो प्रिजन में, तो बस मैं इसीलिए सोच रहा था कि अब जर्मन तो मैंने पढ़ ली, एक बार इटालियन भी पढ़ लूँ भाई। Perhaps you won't be with us next September, Evans. James Roderick Evans appeared to ponder the governor's words deeply. तो गवर्नर कहते हैं तुम अगले सितंबर तक हमारे साथ होगे ही नहीं। ऐसा गवर्नर इसलिए कहते हैं कि अब इसको और टाइट सिक्योरिटी में रखेंगे अब। तो, अ, जो इवांस हैं वो पॉन्डर करता है, थिंक यानी सोचता है गवर्नर के इन बातों को और इन वर्ड्स को सुनता है कि हाँ ये कह रहा है कि अगले सितंबर तक तो मैं होगा ही नहीं। तो वो कहते हैं हाँ मैं सही में नहीं होऊँगा अगले सितंबर तक यहाँ जेल में, क्योंकि मैं तो वैसे भी भाग रहा हूँ। No perhaps I won't, he said. तो वो कहता है हाँ आप सही कह रहे हैं, मैं नहीं रहूँगा। तो ऐसा बोलता है गवर्नर से। As the prison van turned right from Chipping Norton to the Oxford Road, the hill th-, uh, hitherto silent prison officer unlocked the handcuffs and leaned forward towards the driver. अब जैसे ही प्रिजन वैन चलना स्टार्ट हुई और चिपिंग नॉर्टन एरिया में ही थे वो लोग, और वहाँ से एक राइट टर्न ली, तो वो कहाँ पहुँचे? ऑक्सफोर्ड रोड पर पहुँचे। द हिथर्डो साइलेंट पर्सन, हिथर्डो यानी कि वो जो प्रीवियसली साइलेंट प्रिजन ऑफिसर था, जो प्रिजन ऑफिसर जिसने हथकड़ी बांधी थी गवर्नर के सामने इवांस को, उसने चुपचाप वापस से हथकड़ियां खोल दी इवांस की गाड़ी में, क्योंकि ये प्रिजन ऑफिसर भी इवांस का फ्रेंड था, इस प्लान का हिस्सेदार था। और फिर उसने हथकड़ी खोल के ड्राइवर के पास झुका कुछ बोलने के लिए और उसने बोला, for Christ sake get a move on it, it won't take them long to find out. तो ये जो प्रिजन ऑफिसर है उसने ड्राइवर से बोला जल्दी गाड़ी भगाओ, जल्दी चलाओ, उनको ज़्यादा देर नहीं लगेगी ये बात पता करने में कि हम लोग नहीं पहुंचे हैं प्रिजन और यानी हम भाग गए, तो जल्दी भगाओ, हमें भगना है। Where do you suggest me make for? Asked the driver in a broad Scot Scots accent. तो ड्राइवर बोल पूछता है उनसे कि आप क्या चाहते हो कि मैं आपको किस डायरेक्शन में ले जाऊं, और ये बात उसने बोली in a broad Scots accent, यानी हैवी स्कॉटिश आवाज में। अब ये कौन था? This accent was used by the fake McLeary who came in the prison to invigilate. जो नकली मैकलेरी आया था इन्विजिलेट करने, जर्मन लैंग्वेज का O-level एग्जाम कंडक्ट कराने इवांस का, तो उसकी भारी आवाज़ थी और वो स्कॉटिश लैंग्वेज में बोलता है। तो ये ड्राइवर वही नकली मैकलेरी है जो भगा रहा है और गाड़ी चला रहा है, भगवाने में हेल्प कर रहा है इवांस की। तो वो पूछता है कि आप कहाँ चाहते हो, किस तरफ चलें? What about Newbury suggested Evan. तो इवान कहता है न्यूबरी चलो, अब हम न्यूबरी की तरफ भागेंगे। तो बेसिकली इवांस ने फाइनली एस्केप कर लिया जेल से फोर्थ टाइम में। So children, with this we come to the end of this session. I hope आपको chapter में पढ़ने में मज़ा आया होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग chapter था, मुझे तो बहुत इंटरेस्टिंग लगा। मैंने थ्री पार्ट्स में इस chapter को डिवाइड किया है, पार्ट वन, टू एंड थ्री। ये हमारा पार्ट नंबर थ्री था। Do not forget to visit our part one and part two. और आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। अगर आपको यूट्यूब पर नहीं मिल रहे हैं तो आप हमारी वेबसाइट से भी डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है, magnet brains डॉट कॉम डालना है। जैसे ही आप हमारी वेबसाइट का नाम डालेंगे इस तरीके से एक पेज आपके सामने आ जाएगा जहाँ सारी क्लासेस मेंशन है, class twelfth, eleven, tenth, ninth and so on. For example आपको क्लास इलेवेंथ की english वीडियोस देखनी तो आप क्लास इलेवेंथ पर क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक लिस्ट ऑफ टीचर्स और अलग अलग सब्जेक्ट्स आपके सामने आ जाएंगे। ये है क्लास english इलेवेंथ का ऑप्शन जिसे मैं पढ़ाती हूँ। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से list of all the video lectures आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपको chapter number one the portrait of a lady का इंट्रोडक्शन देखना है तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो आई होप बच्चों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे आपको इजीली वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो आप वेबसाइट से इजीली कैसे एक्सेस कर सकते हैं। और एक चीज़ जो हमें बिल्कुल भी नहीं भूलनी वो ये है, do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक लिए stay tuned, bye bye and take care.